Hello friends, welcome to stock market tricks once again. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज जो चीज़ें हुई NIFTY में, इतना ज़्यादा जो NIFTY गिरी थी उस पर हम लोग बात करेंगे, और कल के लिए जो लेवल्स आ सकते हैं वो लेवल्स कौन-कौन से हो सकते हैं। तो ये हमारा NIFTY का चार्ट है, ये हमने इसका टाइम फ्रेम डेली में किया। और कोई भी स्टॉक या फिर कोई भी इंडाइसेस जो भी है वो एक रिट्रेसमेंट पे काम करती है, रिट्रेस लेके ही या तो नीचे जाएगी या तो ऊपर जाएगी। तो NIFTY में जो रिट्रेसमेंट लेवल था हमारा, इसने 50% के आसपास आप देखेंगे, मैं अगर इसका रिट्रेसमेंट लेवल ड्रॉ करता हूँ तो आपको एक आइडिया लग पाएगा। आ, मैंने एक पॉइंट यहाँ से उठाया और इस तरह से इसको यहाँ से मैच करते हुए मिला दिया, इसको बना दिया। आप देखेंगे जो हमारा 50% का एक रिट्रेसमेंट लेवल था 9961 के आसपास था। ओके, और इस कैंडल का जो हाई था हमारा नाइन एट एट नाइन के आसपास, आई मीन कि ये जो हमारा नियर था ये डबल नाइन डबल जीरो के आसपास था। तो आप देखेंगे कि जब भी जो आ, ये कोई कंपनी या स्टॉक होती है तो अगर कोई पर्टिकुलर एक लेवल पे सस्टेन करती है, जैसे 38.2 पे ये यहाँ पे सस्टेन कर रहा था, तभी ये कहाँ पे गई, जो इसका एक अगला टारगेट था डबल नाइन सिक्स वन के आसपास जा रहा था। लेकिन अब यहाँ पे आने के बाद मार्केट अगर सस्टेन नहीं करेगी तो ऑब्वियसली है कि मार्केट नीचे गिरेगी। अगर ये सस्टेन कर जाती तो जो इसका अगला टारगेट होता, आप देखते हैं यहाँ पे 61.8 जो परसेंट था 10,500 के आसपास था यहाँ पे। तो ऐसा कुछ हुआ नहीं और फ्राइडे के दिन ऑलरेडी ग्लोबल मार्केट बहुत ज़्यादा वीक थी और मार्केट बहुत ज़्यादा गिरी थी, तो उस उसके हिसाब से भी मार्केट हमारी बहुत ज़्यादा आज गिरी है। और एक और यहाँ पे रीज़न ये भी आ रहा है, आप देखेंगे कि डेली के टाइम फ्रेम में अगर हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे तो आप देखेंगे कि जो हमारी ट्रेंड लाइन है ऑलरेडी ब्रेक हो चुका है। ओके, तो कल के दिन में क्या-क्या चीज़ें हो सकती है, और NIFTY बंद होते होते तक एक जो लेवल पे आके वहाँ से वो थोड़ा सा बाउंस की थी, वो भी हम उस पर भी बात करेंगे कि उसने बाउंस क्यों किया। तो हमारी जो एनालिसिस होती है वो हम लोग डिपेंड उसको करते हैं, लाइक मैं मेनली इसको करता हूँ मल्टीपल ईएमए से इसको एनालिसिस करता हूँ। ये देखिए हमने 100 और 200 का ईएमए का यहाँ पे जो कलर ब्लैक एंड रेड दिया हुआ है, तो आप देखेंगे कि अब हमें कल के लिए लेवल्स तलाशने हैं, तो हम एक घंटे में जाएंगे।
और देखेंगे कि हमारा जो एक घंटे का 100 एंड 200 ईएमए कहाँ पे अभी लाई कर रहा है। अब यहाँ से मैंने इसको प्लॉट कर दिया। आप देखेंगे पर्टिकुलर एक लेवल यहाँ पे हमें दिखाई दे रही है, ये क्या है, आज का जो लो बना था, आप देखेंगे यहाँ पे आज का जो लो बना था 9267, उसी के आसपास 100 ईएमए का हमारा एक सपोर्ट था। तो कोई भी ये जो 100 और 200 ईएमए का सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस होता है, उसको किसी भी कंपनी या फिर किसी भी इंडाइसेस को ब्रेक करने में टाइम लगता है। वहाँ पे मार्केट बार बार आएगी, बार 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 आएगी, बाउंस करेगी, बार बार आएगी, बाउंस करेगी और फाइनली जो है उसको या तो ब्रेक करेगी या तो फिर उसके ऊपर से जाके बाउंस करेगी। तो आज देखेंगे ये अगर हम यहाँ पे 9264 एक यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं हम और देखते हैं इसको कि कितनी बार यहाँ पे मार्केट आई थी। 9264, तो 9264 की कर देते हैं। और ऊपर ये आप देखेंगे ब्लैक वाला जो हमारा लाइन है वो है 9328। तो 9328 एक घंटे में हमारा एक ये 200 ईएमए का एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। 9328 328, ओके। तो अब हम 15 मिनट में जाते हैं और देखते हैं कि भैया क्या हुआ था आज। ओहो, तो अब देखिए 5 मिनट में चलते हैं फिर देखते हैं, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा हमें कैंडल्स शो होंगे। ओके, तो इस तरीके से आप देखेंगे कि आज जो है मार्केट ऐसे गिरी थी और एकदम सेम हमारे 9264 के आसपास आई। जो इसका लो था आप देखेंगे 9267 के आसपास है, यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया। इसका जो लो था 9270 के आसपास, तो आपने देखा यहाँ पे कैसे इसने थोड़ा बहुत सपोर्ट लिया और ऊपर मार्केट बंद हुई है। तो इस तरीके से जो आवरली टाइम फ्रेम हो या फिर 2 घंटे का या फिर जो बड़े टाइम फ्रेम होते हैं उस पे जाके जो हमारा 200 ईएमए और 100 ईएमए रहता है हमें सपोर्ट या फिर एक रेजिस्टेंस देता है। अब ये जो हमारा एक घंटे पे हमारा आ रहा है 9328 और 9264। अब कल के दिन में जो ये लेवल्स है बहुत ही ज़्यादा एक इम्पोर्टेंट लेवल हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर मार्केट इसके ऊपर जाती है तो आप देखेंगे 9328 को अगर मार्केट सस्टेन करती है तो अगला जो हमारा जोन हो सकता है जहाँ पे मार्केट जा सकती है वो कहाँ पे हो सकता है, वो हो सकता है अगर हम मल्टी टाइम फ्रेम इसको करें तो फिर 2 घंटे में हम जाते हैं और देखते हैं कि भैया हमारा जो अगला रेजिस्टेंस है कहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब देखेंगे कि यहाँ पे मार्केट बार बार यहाँ से गिरी है, नाइन थ्री नाइन ज़ीरो के आसपास से गिरी है। ओके, अगर ये मार्केट को सस्टेन करती है, सपोर्ट देती है, आप देखेंगे दो घंटे में जो हमारा हंड्रेड ई एम ए है इसको यहाँ पे सपोर्ट दे रहा है। आप देखेंगे नाइन टू एट टू के आसपास, ठीक है, नाइन टू एट टू के आसपास हमारा जो ये मार्केट को सपोर्ट दे रहा है ये। तो नाइन टू सिक्स फोर से लेके एक नाइन थ्री डबल ज़ीरो, मतलब एक जो बीस पच्चीस पॉइंट का जो एक रेंज होता है। देखिए मार्केट जो है ना, रेंज सपोर्ट जो रहती है, एक एक्चुअल कोई ऐसा सपोर्ट नहीं होता है कि वहीं से आके मार्केट बाउंस करेगी, एक रेंज रहता है, बीस पच्चीस पॉइंट का एक रेंज रहता है। अगर मार्केट वो सस्टेन कर जाती है तभी जो है मार्केट कल वाले ये जो लेवल से आपको ऊपर के साइड में दिखा सकती है। अगर हम तीन घंटे में जाते हैं और देखते हैं कि और भी कोई स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पे दिख रहा है, नहीं। आप देखेंगे nine four double one zero, मतलब नाइन फोर डबल ज़ीरो के आसपास हमें एक रेजिस्टेंस हंड्रेड ई एम ए का दिख रहा है यहाँ पे। इसको अगर हम फोर आवर्स कर देते हैं तो फिर कहाँ पे दिखता है। अब ये ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा ऊपर हो गया, जो कि लेवल्स अभी नामुमकिन है कि ये लेवल्स हमारे ऊपर की साइड में ऐसे दिखा सकती है मार्केट। तो कल के लिए जो ऊपर के लेवल्स नाइन थ्री नाइन ज़ीरो के आसपास रहेंगे और नीचे के लेवल्स को हम लोग अभी देखते हैं कि कहाँ पे कल आ सकती है मार्केट। ओके, तो एक घंटे पे हम गए और हमने देखा जो हमारा स्विंग लो रहेगा वो जो रहेगा जहाँ मार्केट बार बार आती है और वहाँ से उठती है मार्केट, तो और उधर से स्विंग लो भी रहना चाहिए हमारा बना हुआ, तो एक हमारा एक लेवल हो सकता है। तो हम लोग देखते हैं यहाँ पे, तो आप देखेंगे कि यहाँ पे मार्केट बार बार आई है नाइन टू टू नाइन के आसपास, ठीक है, नाइन टू टू नाइन के आसपास मार्केट बार बार आई है। आपने देखा यहाँ पे कितनी बार आई है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। एक तो इसका स्विंग लो बना है हमारा, और इसका बना है, इस कैंडल का बना है, ओके, इसकी जो है इसकी भी बनी है, ओपनिंग बनी है, सॉरी क्लोजिंग बनी है इसकी भी, और इस कैंडल की भी बनी है, जो है हाई के आसपास ये बना है स्विंग, इसका भी बना है। तो इस तरह से जो है स्विंग हाई के आसपास हमारे टारगेट्स हो सकते हैं कल के लिए भी। ये चीज़ें यहाँ से आप ऐसे फाइंड कर सकते हैं। अब जो अगला रहेगा जहाँ से मार्केट बार बार आई है और इसने बाउंस किया है, तो भैया ये जो है आपका, हम मैच करने की कोशिश कर रहे हैं कि हमें एक पॉइंट ऐसा मिल जाए कि एक हमारा एक जो रेंज है पता चल जाए। तो इसको हम देख लेते हैं एक बार यहाँ पे।
और ठीक है, तो नाइन वन सिक्स फाइव। ओके, तो अभी देख लीजिए ऐसे जो है लेवल्स कल के लिए आ सकते हैं। और ऊपर की तरफ अगर हम देखें रेजिस्टेंस हमारा तो नाइन फोर डबल जीरो के आसपास हमें एक रेजिस्टेंस जोन दिख रहा है। तो अगर कल मार्केट ओपन होती है तो आपको वेट करना है, कम से कम ये जो लेवल हमारा है ब्रेक हो। जो पहला जो लेवल हमें दिख रहा है ये कौन सा लेवल दिख रहा है हमें, ये वाला लेवल जो हमने ई एम ए से निकाला है नाइन थ्री थ्री जीरो वाला और नाइन टू सिक्स फोर वाला। क्यों? क्योंकि जो एक घंटे में हमारा एक, एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस इसको दे रहा है। ये हम देखेंगे यहाँ पे, फिर से मैं दिखा देता हूँ आपको। आ, इस सबों को हाइड कर देता हूँ मैं एक बार, फिर इसका कलर चेंज कर देता हूँ, इसको मैं ब्लू कर देता हूँ, ब्लू, और नीचे के लेवल्स को मैं इसको रेड कर देता हूँ। तो ये रेंज अगर टूटती है, ये वाली हमारी रेंज टूटेगी तो नीचे के लेवल्स आपको ये सब दिखाई दे सकते हैं और ऊपर के लेवल्स आपको ये दिखाई देंगे। ओके, तो हम गए पाँच मिनट में। ओके, अब देखिए, तो इस तरीके से NIFTY में कल के दिन ये चीज़ें हो सकती हैं। तो मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन करके बता दिया कि आज के दिन भी मार्केट कहाँ से बाउंस की थी और उसके पीछे क्या रीज़न था। ठीक है, तो गाइज आप भी इस तरह के एनालिसिस कर सकते हैं किसी भी स्टॉक पे। और मैंने आईटीसी के जो लेवल्स दिए थे उसमें कैसे multi time frame analysis की थी वो भी आप देख सकते हैं। ठीक है, तो आप इस वीडियो को देखिए, समझिए कि कैसे multi time frame analysis होती है और चीज़ों को एक्सप्लोर करते रहिए, सीखिए। और हमारे telegram चैनल से भी ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि हम लोग वहाँ पे लाइव में लेवल्स अपडेट करते हैं और कुछ भी अगर वहाँ पे आप लोग को कंसर्न रहता है तो हम लोग वहाँ पे डिस्कस करके उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, और ये दो दिन दिनों से मुझे ना टाइम नहीं मिल पा रहा था, तो ये थोड़ी वीडियो बनाने में मुझे डिले हो गया है। तो अभी जो मेरा वीडियो रहेगा वो करंट रहेगा और आप इसी तरह से सीख सकते हैं इस चैनल से। ओके, तो ये लेवल्स जो है आप अपने माइंड में रखिए कल के लिए और फिर NIFTY को ट्रेड कीजिए। ओके, सो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए।